बूर्णिंग श्टुडेंट्स आज की कालन्स में हम पढ़ेंगे रासाइनिक अभिक्रिया के बारे में कारे विद्यार्थिव पिछले कालन्स में हमने बोतिक और रासाइनिक परिवार्तन के बारे में पढ़ लिया था अब यह जो अपना फर्स चेप्टर है रासाइनिक अभिक्रिया है विए स्वमिकन इसके जो अगला टोपिक है उसके बारे में हम चर्चा करते हैं तो आज का अपना टोपिक रहेगा रासाइनिक के रासाइनिक अभी किरिया देखो जार्थियों सब्द लिखा हुआ है रासाइनिक रासाइनिक के बारे में रासाइनिक परिवर्तन के बारे में हमने पिछले कालांस में बढ़ा था रासानिक परिवर्तन क्या होता किसी पदार्थ में रासानिक परिवर्तन हो गया तो रासानिक के परिवर्तन कहलाएगा उसके रासानिक गुन बदल जाते हैं आगे लिखा अभी किरिया, अभी किरिया क्या होती है, दो या दो से रिक पदार्थ आपस में किरिया करके और एक नए पदार्थ का निर्मान कर लेते हैं, तो रासानिक अभी किरिया को हम कैसे परिवासित करेंगे, रासानिक अभी किरिया को हम इस परकार से परिवासित कर सक या हम ऐसे कह सकते हैं कि कोई पदार्त है उसमें रासानिक परिवर्तन हो गया एक नए पदार्त का निर्मान हो गया तो वही रासानिक अविक्रिया है तो रासानिक अविक्रिया की परिवासा क्यों होगी किसी पदार्त में रासानिक परिवर्तन होना ही रासानिक अविक्रिय है जिंक दातू की जब सल्फिरिक आमल के साथ विक्रिया करवाई जाती है सल्फिरिक आमल का विलेन बना के उसके अंदर हम जिंक दातू दालते हैं तो क्या होगा थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि जिस बरतन में बरतन परियोग करते हैं तो परकनली काम में लेते हैं, परकनली लेके उदारन के लिए हम देखते हैं, एक परकनली लेते हैं, परखनली क्या होती है काच की बने एक नली का होती है जिसको परियोग साला में काम में लिया जाता है यह परखनली है इस परखनली में हमने सल्फियूरिक अमल का विलेन बना दिया सल्फियूरिक अमल है उसको पाने में डालके उसका विलेन बना लिया तो यह है सल्फियूरिक अमल और सल्फियूरिक अमल को सुत्र के दवारा लेखते हैं H2SO4 सल्फियूरिक अमल है इस सल्फियूरिक अमल के अंदर हम एक क्या डालत कि यह किसका टुकडा है जिंक दातू का कर गडान के अंदर हम सुलफिरीक अमल का बेलेंट यंद्टातू का टुकडा रालते थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि इस पर up के मौन्य से गेस निकलती ये और और है स्कणसी है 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 aelin है कि दू आ भीकलिए होगी कैसे हुई रासानिक अभिक्रिया इसके लिए हम इसको ऐसे देख सकते हैं क्या का हमने कौन सी दातू है जिंक दातू जिंक के इस अभिक्रिया को हम ऐसे कह सकते हैं कि जब जिंक दातु की सल्फिूरिक عمل के साथ अभी कर्या करवाई जाती है तो जिंक सल्फिर्ड का निर्मान होता है और आइड्रोजन गेस मुक्त होती है या एक रासानी कर्या है इसको हम कैसे रिखेंगे जिंक के प्लस से क्या लेखा है सल्फिूरिक अमल इन दोनों की किरिया से क्या बनेगा जिंक सलफेट प्लस हाइडरोजन गेस बनेगी अब देखिए यह हमने सब्दों के रूप में लिख दिया कि जिंक दात्व है इसकी सलफेट अमल के साथ किरिया करवाई जाती है तो जिंक सल्फेट बनता है और हाइड्रोजन गेस मुक्त होती इसको हम सुत्र के रूप में लिखेंगे तो जिंक का सुत्र होता है जेड एन पलस सल्फियूरिक अमल का सुत्र होता है H2, SO4 इन दोनों की किरिया से क्या बनेगा जिंक सल्फेट, JN, SO4 पलस से क्या बच गया यहां से हाइड्रोजन गेस अट गया तो लिए लिख दिया H2 उपर की तरफ तीर का निसान लगा दिया इसका अइड्रोजन गेस इस परकनली के अंदर से बाहर निकल रही यहां से गेस निकलते होई दिखाई देगी कौन से गेस है आइड्रोजन गेस है यह गेस निकलते हुई दिखाई देख तो यह राजसानिक अविक्रिया हो गई किसी पदार्थ में राजसानिक परिवर्तन हो गया सल्फिरीक अमल की जिंक दातू के साथ किरिया होई जिंक सल्फेट बन गया और आइड्रोजन गेस बन गई यह एक राजसानिक अविक्रिया है इन दोनों पदार्थों में परिवर्तन हो गया नए पदार्थ का निर्मान हो गया तो इसको हम राजसानिक अविक्रिया कहेंगे अब देखें रासानी कविक्रिया में बाईं तरफ जो अपने बाईं हाता उसकी तरफ पदार्थ है दाएं आत की तरफ पदार्थ है तो इसको बाईं पक्स कह सकते हैं इसको दाईं पक्स कह सकते हैं दोनों के बीच में तीर का निसान लगाया गया है तो रासानी का अभी करिया में जो बाई तर्तिर का निसान उसके बाई तर्प जो पदार्थ है उनको हमें किरिया कारक के या अभी कारक कहते हैं और रासानी का अभी करिया है उसमें दाई तर्प जो पदार्थ है इनको हम क्या कहते हैं इनको हम कहेंगे किरिया किरिया फल या इनको उत्पाद कहते हैं तो देखो तीर का निसा ना उसके बाएं तरफ जब पदार्थ है इनको हमने किरियाकारक या अभीकारक का है किरियाकारक या अभीकारक इनको कहते हैं रदाएं तरफ जो पदार्थ हो उनको किरिया अभीकारक या उत्पाद कहते हैं तो ये एक रासाइनी कभी करिया होगी अब देखें इसमें हमने लिखा करिया कारक या अभी कारक तो आप से ये पूछ लिया जाए कि किरिया कारक या अभी कारक किसे कहते ही तो हम इसकी परिवासा कैसे लिखेंगे तो हम ऐसे कह सकते हैं रासाइनी कभी करिया में भाग लेन वाले रासानी कभी करिया में बाग लेने वाले पदार्थों को किरिया कारक या अभी कारक करें, बाग कोंछे ले रहे हैं, तो हम ऐसे कह सकते हैं, रासानी कभी करिया में बाग लेने वाले पदार्थों को किरिया कारक या अभी कारक करें, बाग कोंछे ले रहे हैं, यह दोन मिल्क के नया पदार्थ बना रहे हैं तो रासानिक अभिक्रिया में बाग लेने वाले पदार्थों को किरिया कारक या अभिकारक कहते हैं और रासानिक अभिक्रिया में बनने वाले पदार्थों को किरिया अभिकारक किसे कहते हैं इस अविक्रिया में जिंक और सल्फिरी कामल ये किरिया कारक है फिर किरिया फल या उत्पाद किसे कहेंगे रासानी कभिक्रिया में बनने वाले पदार्थों को किरिया फल या उत्पाद कहते हैं बन कौन से रहें जिंक, सल्फिर और आइडरोजन तो इनको क्या कहते हैं क्रिया फलिया उत्पाद कहते हैं इस परकार से रासनी कभी क्रिया क्या होती है किसे कहते हैं रासनी कभी क्रिया इसके उदारन ये बाते हमने पढ़ी है आगे की जो बाते हैं नेक्स बाते हैं वो हम अगले कालान से पढ़ेंगे धन्यवाद वे नाइ